तो हेलो गाइस, फिर से बार बहुत बहुत स्वागत है हमारा चैनल stock market अड्डा में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं rattan India enterprises limited के बारे में। दोस्तों क्या इस शेयर को खरीदना चाहिए, क्या इसका फंडामेंटल है, नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा, फुल डिटेल्स में हम लोग बात करेंगे। वीडियो के साथ बने रहिए। चैनल पर नहीं हो तो बिल्कुल फ्री में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही एनालिसिस वीडियो आपको पर डे देखने के लिए मिल जाएगा हमारे चैनल में। सबसे पहले आप देख लीजिए कंपनी का प्राइस अभी सिक्सटी टू तक आ चुका है, ये थर्टी रुपीज तक था। अगर छह महीने की चार्ट पैटर्न आपको दिखाऊंगा तो दोस्तों देख सकते हो ये फोर्टी रुपीज में मिल रहा था। ओवरऑल बासठ परसेंट की छह महीने में अच्छा रिटर्न दिया है, मैक्सिमम हजार परसेंट की मल्टीबैगर रिटर्न दिया है। दो हज़ार इक्कीस में कंपनी लिस्टिंग हुआ था पांच रुपए पैंसठ पैसा करके, और आज देखिए एस आर कहाँ पर है। अगर मैं आपको कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा तो दोस्तों आप देख सकते हो, अगर आप एक लाख रुपए लगाए होते, छह रुपए प्राइस में अगर बाय किए होते तो सोलह हजार छह सौ छियासठ शेयर आपको मिल जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो आपका एक लाख अभी का जो प्राइस चल रहा है यहाँ पर दस लाख तैतीस हजार दो सौ बयानवे रुपए हो जाता है, यानी एक लाख दस दस लाख हो जाता है। इस इस हिसाब से आप कैलकुलेट कैलकुलेट कर सकते हो कितना आपको अच्छा रिटर्न मिल जाता है। बहुत टाइम तो चला गया है, क्या इसको अभी बाय करना चाहिए, हम लोग देखेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं यहाँ पर ईयर वाइज डाटा दिखा रहा हूँ। रेवेन्यू में ग्रोथ है, नेटवर्थ में थोड़ा सा डाउन है, और यहाँ पर आप देखोगे प्रॉफिट में थोड़ा सा डाउन है, लेकिन हम लोग लॉन्ग टर्म की नजरिया लेकर आएंगे। प्रमोटर सेवेंटी फोर रखें जो कि अच्छा बात है। रिटेल इन्वेस्टर पंद्रह percent, foreign investor nine point four zero, mutual fund zero point four zero percent यहाँ पर रखें। कंपनी का अगर हम लोग फुल डिटेल्स यहाँ पर देखेंगे तो बी एस ई और एन एस ई दोनों में लिस्टिंग है। आठ हजार छह सौ अठारह करोड़ का मार्केट कैप है। बी ठीक है, बुक वैल्यू से ऊपर से मिल रहा है। हाईलो देख सकते हो, डिविडेंड नहीं देता, R O C positive, R O negative, face value two का है। कर्जा बारह सौ इकहत्तर करोड़ का है, रिजर्व ज्यादा है, एसेट उससे ज्यादा है। रिजर्व कम है, एसेट ठीक ठाक है, वॉल्यूम ठीक ठाक है, फ्री कैश नहीं रखा है, earning per share positive, net positive, dividend नहीं देता है, debt equity one point seven four है। उसके अलावा आप देखोगे कंपनी दोस्तों आठ नंबर पर आता है। सेल ग्रोथ क्या बता रहा है, sale growth positive, profit growth negative, C A G R positive, return on equity negative. Asset asset में दोस्तों हम लोग को यहाँ पर ग्रोथ नजर आ रहा है, नेट कैश फ्लो पॉजिटिव है। तो सारा पैरामीटर देखने के बाद लॉन्ग टर्म की नजरें लेकर आना, एक मल्टीबैगर रिटर्न कंपनी आपको प्रोवाइड कर सकता है। तो होप करता हूँ इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आएगी। पसंद आएगी दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।